साल 2019 में होने वाले लोकस्वा चुनाओ को ध्यान में रखकर पियम मोदी ने बड़ा दाओ चला है जिहाब बंडित दिन द्याल उपाध्याई की जैनती पर पियम मोदी ने सोम बार यानि 25 सितंबर को सोभागे योजना लॉंच की इस योजना के तहरत हर घर तक बिजली पहुचाने का लक्ष रखा गया है दाबा किया गया है कि इस योजना से बड़े संख्या में गरीबों को फायदा मिलेगा मिदिया रिपोर्ट के मताबिक योजना को 21 मार्च 2019 तक पूरा करने का टार्गेट रखा गया है पंडिप दीन दियाल उपाध्याई की जैनती पर देश को सभागी योजना की सौगात देने के बाद पिया मोदी ने खुशी जदाते हुए कहा कि देश के गरीब महिलाओं से जुरी एक आवश्चक योजना की आज शुरुवात हुई है बता दे कि इस योजना का पुरा नाम परधान मंत्री सहज बिजली हर घर योजना है तो भागी योजना के लाउंच बने के मौके पर मोदी ने कहा कि देश में चार करोड़ से जादा ऐसे घर है जहां बिजली नहीं है आज भी करोड़ों गरीब परिवारों के यहां मौमबत्ती जलाई जाती है पियाम मोदी ने ये भी कहा कि बिजली के अभाव में महलाओं को अंधेरे में खाना पगाना पड़ता है मोदी ने पुराने दिन को याद करते में कहा कि मैंने भी बच्पने मिट्टी के तेल का दिया जलाकर पढ़ाई की है तो भागे योजना के तहात फ्री में बिजली कनेक्शन लगाये जाएगा इसके लिए पैसे की डिमांड नहीं की जाएगी गरीब के घर जाकर सरकार बिजली कनेक्शन देगी बताया जाता है कि इस योजना पर 16,000 करोड से जादा खर जाएगा ब्योर रिपोर्ट न्यूज ऑपरेशन